हे चैम्प्स, मेरा नाम है Lakshay Verma और आज हम एक ऐसे पढ़ेंगे जिसका टॉपिक है nationalism in India. इस ऐसे को Rabindranath Tagore जी ने लिखा है। टैगोर जी पैदा हुए 1861 को। वो अपने टाइम के one of the most prolific writers थे। वो एक थिंकर, सोशल रिफॉर्मर, पेंटर और म्यूजिक कंपोजर थे। टैगोर जी को 1915 में नाइटहुड के लिए अवार्ड मिला। वो बंगाली लिटरेचर के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल थे। टैगोर जी को अपनी पोएट्री कलेक्शन गीतांजलि के लिए भी अवार्ड मिला। विलियम बटलर यीट्स ने गीतांजलि को पहली बार इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। तो चलिए अब हम बिना आपका टाइम वेस्ट करे ऐसे को इजी लैंग्वेज में समझते हैं। Nationalism in India Tagore ji की स्पीच कलेक्शन नेशनलिज्म का एक पीस है। यह ऐसे पब्लिश हुआ 1917 को टैगोर जी के फोर स्पीचेस के साथ। बाकी के तीन स्पीचेस हैं nationalism in the West, nationalism in Japan और the sunset of the century. इस ऐसे में टैगोर जी बात करते हैं national self consciousness in India के डेवलपमेंट की। टैगोर जी के लिए नेशनलिज्म एक पॉइजन की तरह है जो लोगों को सेल्फिश और इररेशनल बना देता है। वो नेशनलिज्म को एक सोर्स ऑफ वॉर और डिस्ट्रक्शन ऑफ ह्यूमैनिटी की तरह देखते हैं। ये सब खुद के सेल्फ इंटरेस्ट के लिए होता है। टैगोर जी के व्यूज को एंटी नेशनल इंटरप्रेट किया। टैगोर जी बताते हैं कि वो किसी नेशन के अगेंस्ट नहीं है, बल्कि वो नेशन के आइडियाज के अगेंस्ट हैं। टैगोर जी कहते हैं कि मैन के सेल्फ इंटरेस्ट होते हैं, लेकिन मैन सिंपैथी और म्यूचुअल हेल्प के लिए भी केपेबल है। लोगों को अब कंपटीशन से रुकना होगा और मिलकर काम करना होगा। टैगोर जी को इंडिया और अमेरिका से होप है, लेकिन यूरोप से होप नहीं है। टैगोर जी अमेरिका को यंग कंट्री कहते हैं और अमेरिका को यूरोप की हिस्ट्री और ट्रेडिशन से कंपेयर करते हैं। बहुत सालों तक यूरोप ने दूसरे नेशंस को एक्सप्लॉइट किया, जिसकी वजह से यूरोप ग्रीडी बन गया और अब वो दूसरे नेशंस को एक्सेप्ट नहीं कर पाता। टैगोर जी बात करते हैं इंडिया और अमेरिका की सिमिलैरिटीज पर। वो बताते हैं कि दोनों नेशंस में रेस, कास्ट, लैंग्वेज की डाइवर्सिटी की यूनिटी है। टैगोर जी कहते हैं कि इंडिया को कभी रियल सेंस नहीं था नेशनलिज्म का। वो ब्लेम करते हैं वेस्टर्न एजुकेशन को, जो लोगों को सिखा रहा है कि कंट्री ह्यूमैनिटी से बड़ी है। वो चाहते हैं कि इंडियंस वेदास और उपनिषद्स को पढ़े। टैगोर जी बताते हैं कि इंडिया प्रोड्यूस करती है चीज़ें जो सोशली नीडेड हो और वेस्ट के लोग चीज़ें प्रोड्यूस करते हैं कंपटीशन के लिए। वेस्टर्न कंट्रीज मटेरियलिस्टिक होते हैं। वो रिसोर्स को एग्जॉस्ट करते हैं अपनी ग्रीड के लिए और दूसरे नेशंस को एक्सप्लॉइट करते हैं। ऐसे के एंड में टैगोर जी बात करते हैं इंडस्ट्रीज और कमर्शियलिज्म के बारे में। वो एक्सेप्ट करते हैं कि इंडिया में इंडस्ट्रीज वेल डेवलप्ड नहीं है, लेकिन टैगोर जी बिलीव करते हैं कि सिचुएशन इंप्रूव हो सकती है, वो भी नेचर और ह्यूमैनिटी को बिना कॉम्प्रोमाइज करे। टैगोर जी एंड में होप करते हैं हार्मनी ऑफ कंप्लीटनेस।